गुरवे गौरचंद्राय राधिकाय तदालये कृष्णाय Krishna भक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। आज एक विशेष शुभ दिन है। जगत के नाथ भगवान जगन्नाथ के पवित्र घोष यात्रा महोत्सव है। भगवान श्री Chaitanya महाप्रभु के सचिव स्वरूप दामोदर का भी दिन है। और उसके साथ साथ विशेष करके हम जैसे लोगों के लिए इस्कॉन में परम पूज्य श्री श्री Radha Govind देव महाराज के शुभ आविर्भाव तिथि भी है। तो ये दिन अपने आप में शुभ दिन है। इस दिन को जो प्राप्त करते हैं वो कोई साधारण पुरुष तो होंगे ही नहीं। तो महाराज का जैसा अभी हमने में हर साल सुनते भी हैं, आज भी अभी मंदिर में उत्सव हो रहा था, वहीं से हम लोग इधर आए। वहाँ भी कई वरिष्ठ भक्तों ने महाराज के बारे में बता रहे थे कि बाल्यकाल से उनका रुझाव भगवान के प्रति था, वैराग्य भावना था, सरल जीवन यापन था। कई कहते थे कि महाराज खातिर नहीं करते थे सेविंग करना, चप्पल पहनना, वो कोई अच्छा कपड़ा पहनने प्रति ये सब रुचि नहीं था। साधु साधु जी साधु जी करे गांव में उनको बोलते थे। यद्यपि उनका पहले का नाम था शुभ नारायण सिंह, लेकिन प्राय उनके क्षेत्र में उनको साधु जी साधु जी कहते हैं, क्योंकि साधु के स्वभाव था जन्म से और ग्रामीण क्षेत्र से थे। आज तक महाराज के अंदर वो स्वभाव, जो ग्राम है ग्राम का है तो गांव का है ही। कई बार महाराज भागवत कथा में यहाँ करते थे, मैं कैसे समझाऊंगा, ये तो गांव के लोग ही समझ सकते हैं भागवत, क्योंकि ऐसे ऐसे शब्द के इस्तेमाल शुकदेव Goswami भागवत में किए हैं जो आधुनिक समाज में लोग समझे ही नहीं, जान ही नहीं सकते। वो सब ग्रामीण क्षेत्र के शब्द है जो गाँव में रहे वही समझ सकते हैं। तो जो भी हो, भगवान की कृपा, असीम कृपा से महाराज जी का जन्म से ही Krishna के प्रति अटूट श्रद्धा, विश्वास, आस्था था।
भगवान राम का भी कुछ कमी नहीं आस्था था भगवान राम के ऊपर। रामचरितमानस में भी परम मर्मज्ञ हैं, लेकिन विशेष करके भागवत के प्रति उनका बहुत ही अवदान है। और मैं तो यहाँ तक कहना चाहूँगा कि हमारे <clears throat> अंतर्राष्ट्रीय Krishna भावनामृत संस्था में यद्यपि भक्ति वेदांत स्वामी Prabhupada जी ने भागवत के परम रसिक थे, उन्होंने उनको अंग्रेजी भाषा में अनुवाद करके और उसके बाद में 80 विश्व के अनेक अनेक श्रेष्ठ भाषा में अनुवादित किए, पूरे विश्व में Krishna को और भागवत को प्रचार किए। तो उनके कृपाधन्य श्री श्री Radha Govind स्वामी Goswami महाराज ने हमारे संस्था में और जहाँ तहाँ बाहर की बात मैं इतना नहीं जानता हूँ, जैसे रूपचरण प्रभु कहते हैं, क्योंकि मैं शुरू से रहा संस्था के अंदर, कम ही बाहर जा पाया हूँ, और जब कभी गया हूँ तो महाराज के साथ ही गया हूँ। <laughs> जो नाम सो ले रहे थे, पहाड़ में जाना, खड़ी हाँ, भगवानपुर, कुकड़ा, ये सब जगह महाराज के साथ ही मैंने जाने का सौभाग्य प्राप्त था। कई बार तो महाराज हमारा साथ में ही मायापुर गए और आए भी, हमारा साथ रहा भी करते थे, उनका साथ ही रहने का सौभाग्य प्राप्त हुआ था। जब महाराज तभी संन्यास नहीं लिए थे। तो हमारे संस्था में अगर कहा जाए भागवत के रसिक, भागवत कथा के प्रवर्तन और यस ये भागवत में जो निष्ठा वो एकमात्र महाराज श्री में है, और उनके ही निष्ठा और गुण उनके शिष्यों में झलकता है। भागवती निष्ठा वो उनके शिक्षा के आधार पर आता है, ये उनकी विशेषता है जिससे वो कृपा करते हैं, जिसको उसके अंदर भी यही गुण देते हैं कि भागवत के प्रति उनके निष्ठा रहे, रुचि रहे। तो महाराज का जीवन अति सरल है, पूर्ण Krishna और भागवत के ऊपर आधारित है। जब Prabhupada के प्रति समर्पित हुए तो फिर Prabhupada जी के प्रति समर्पित हुए, संस्था के प्रति समर्पित हुए, और जब उन्होंने समर्थ थे, स्वास्थ्यवान थे, तो प्रसिद्ध थे पूरे हमारे संस्था में।
भागवत की चर्चा, भागवत की कथा। मैं तो कभी सुना नहीं महाराज पूर्ण भागवत कहें, एक एक प्रसंग लेकर के कहते थे, एक एक श्लोक बोलते थे, उनका सारे श्लोक ही याद रह जाता था। जो प्रसंग बोलेंगे धुआंधार श्लोक बोलेंगे, उसको अर्थ करेंगे, पहले से वो प्रिपेयर रहते थे। और कोई कोई अगर बोलता था कि ये तो थोड़ा यही कहे, ये प्रसंग तो नहीं हुआ, रुक्मिणी हरण हुआ नहीं, ये तो हुआ नहीं ये प्रसंग, तो कई एक बार मैं सुना हूँ क्वचित महाराज ने पूरे प्रथम स्कंद के प्रथम अध्याय से लेकर के द्वादश स्कंद के <laughs> द्वादश अध्याय पर्यंत और सारे सूचीपत्र तरह कंटेंट्स की तरह पूरा बोल देते थे सारे भागवत। 335 अध्याय का जो जो <laughs> सब बोल देते थे, बोले ये हो गया भागवत, आधा घंटा में पूरा भागवत कर लिया और क्या है, यही तो है। लेकिन अगर भागवत को सुनना है तो फिर इस प्रकार के एक एक प्रासंगिक प्रसंग लेकर के उसी से 7 दिन कथा करते थे। और उनका ये एक विशेष अभिनव स्टाइल था भगवान महाराज जी के, उनके तरीका है। तो ऐसे जैसे आप जानते हैं, ऐसे ऐसे महापुरुष के बारे में जितने कहेंगे इतना कमी है। हम्म, वैष्णवर गुणगान करिले जीवेर त्राण। हमारा कोई क्षमता नहीं है महाराज जी के बारे में गुणगान करने के लिए, लेकिन गुणगान करने से हमारा शुद्धिकरण होगा। इस लोभ में हम कोई बोलने से हम थोड़ा दो पद दो लाइन कहने के लिए प्रयास करते हैं कि अपना प्यूरिफिकेशन के लिए। तो मैं ज़्यादा आप लोग का समय नहीं लूँगा। आज इस पवित्र तिथि में और ऐसे महान भागवती पुरुष जिनका शुभ आविर्भाव है और उनके आविर्भाव तिथि में उनके श्री चरण में हम ये श्रद्धांजलि ज्ञापन करना चाहेंगे कि जिस प्रकार उनके पूर्ण आत्मविश्वास Krishna के प्रति है, निर्भरता Krishna के प्रति है, पूर्ण समर्पण Krishna के प्रति है, और Srimad भागवत जो अभिन्न Krishna है, Krishna परिवर्तित रूप है, उनके प्रति भी जितनी प्रगाढ़ निष्ठा है, संस्था हो गुरु वर्यों के प्रति जैसे श्रद्धा है, उसका अगर एक करोड़ों हिस्सा की एक हिस्सा हमको कृपा करके उनकी कृपा से प्राप्त हो जाए तो हमारा ऐसे मूढ़ जीवन भी सफल हो जाए, सार्थक हो जाए। श्री श्री परम पूज्य Radha Govind Goswami महाराज की, समवेत भक्त वृंद की।